नमस्कार, Bhavna rasoi में आपका बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों। आज हम बहुत ही अच्छी और टेस्टी और यूनिक रेसिपी आपके लिए लेकर आए हैं, जिसको बनाना काफ़ी ज़्यादा आसान है और इसकी स्टफिंग भी बहुत ही अलग तरीके से बनाएंगे। तो आज हम potli samosa बनाएंगे, तो चलिए इसको बनाना शुरू करते हैं। तो आप देख सकते हैं हमने यहाँ पर बाउल ले लिया है और यहाँ पर एक कप हमने मैदा ले लिया है। अगर आप पूरा मैदा नहीं लेना चाहते तो आधा कप आप गेहूं का आटा भी ले सकते हैं और आधा कप आप मैदा ले लीजिए। अभी इसके अंदर हम तेल डाल देते हैं। तो यहाँ पर एक से डेढ़ टेबलस्पून जितना हम तेल डाल देते हैं मोयान के लिए। और इसके बाद हम स्वाद के अनुसार इसके अंदर नमक ऐड कर देंगे। तो आप देख सकते हैं अभी इसको अच्छे से हाथों से मसलते हुए एकदम से चारों तरफ से आटे पर अच्छी सी कोटिंग हो जाए और ये हाथों से बंधने लगे जितना हमें इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो आप देख सकते हैं इस तरीके से हमने मिक्स किया है। तो हाथों से मुट्ठी जब बांधते हैं तो इस तरीके से आटा बनने लगा, यानी कि ये परफेक्ट है। तो चलिए अब इसके अंदर थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हैं और एक अच्छा सा डो तैयार कर लेते हैं। डो थोड़ा सख्त रखना है, यानी कि पूरी का जो डो होता है उससे थोड़ा सा सख्त रखना है, एकदम से ज़्यादा भी सख्त नहीं रखना है। और अच्छे से थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए इस तरीके से हमें डो तैयार कर लेना है। पानी एक साथ ज़्यादा न डालें दोस्तों, डो गीला भी हो सकता है। अब इसको ढककर रख देंगे 10 मिनट के लिए, ताकि आटा हमारा जो है सेट हो जाएगा। तब तक हम आगे की तैयारी करेंगे। तो आप देख सकते हैं गैस पर हमने एक पैन चढ़ा दिया है और इसके अंदर हम तेल डाल देते हैं। तो यहाँ पर 2 टेबलस्पून हमने तेल डाल दिया है और तेल को थोड़ा गर्म होने देते हैं। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं तेल थोड़ा गर्म हो चुका है दोस्तों। अब आप देख सकते हैं इसके अंदर हम 2 बारीक कटी हुई हरी मिर्च डाल देंगे दोस्तों और हरी मिर्च को थोड़ा सा चटकने भी देंगे। तो आप देख सकते हैं हरी मिर्च चटकने लगी है। इस तरीके से हाथों से थोड़ा हिला दीजिए या चम्मच से थोड़ा इसको चला लीजिए। तो इस तरीके से हमें गैस को मीडियम रखना है, हाई नहीं रखना है। अब आप देख सकते हैं यहाँ पर सरसों के दाने ले लिए हैं हमने और सरसों के दाने जब चटक जाए उसके बाद हम इसके अंदर डालेंगे मटर। जी हाँ दोस्तों, तो ये थोड़े ताज़ा मटर थे दोस्तों, तो 2-3 दिन में थोड़े सूख चुके थे, तो मैंने इसको बॉईल कर लिया है और वही वाले मटर हमने ले लिया है। आपके पास फ्रेश मटर हैं वो भी ले सकते हैं या फिर फ्रोज़न मटर भी आप ले सकते हैं। तो आप देख सकते हैं मटर को थोड़ा सा 1 मिनट के लिए चला लेना है। इसके बाद हम उबले हुए आलू डाल देंगे। तो 2 आलू को हमने यहाँ पर उबाल लिया था और इसके जो छिलके हैं वो हमने हटा दिए हैं दोस्तों। और आलू पूरी तरीके से ठंडे हो चुके हैं और इस तरीके से हमें हाथों की सहायता से मैश करते हुए डालने हैं। तो आप देख सकते हैं आलू अंदर से कच्चे नहीं रहने चाहिए, नहीं तो ये अच्छे से मैश नहीं हो पाएंगे। और अच्छे से इसको चला लेना है चम्मच की सहायता से।
तो आप देख सकते हैं ये जो आज की रेसिपी है दोस्तों, खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है और इसको बनाने का बहुत आसान तरीका, ऐसा कुछ एकदम आपको ऐसा नहीं लगेगा कि झंझट का काम है, बहुत ऐसा कुछ भी नहीं है। और आज का वीडियो आपको पसंद आए तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा। अब आप देख सकते हैं हमने यहाँ पर एक चम्मच किशमिश ले लिए हैं और एक चम्मच ही हमने यहाँ पर काजू भी ले लिए हैं। तो काजू हमने यहाँ पर टुकड़ों में कटे हुए लिए हैं, साथ में ही कद्दूकस किया हुआ पनीर भी डाल देते हैं, इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आने वाला है। और अच्छे से इसको मिक्स कर लीजिए। तो आप देख सकते हैं स्टफिंग हमारी अच्छे से इसको मिक्स कर लेना और इसके अंदर आलू भी अच्छे से मिक्स हो जाने चाहिए। अभी हमने यहाँ पर एक से दो चम्मच जितना कोकोनट पाउडर डाल दिया है दोस्तों। साथ में ही धनिया पाउडर डाल देते हैं, तो एक चम्मच यहाँ पर धनिया पाउडर डाल देंगे और थोड़ी सी स्वाद के अनुसार नमक डाल देना है इस तरीके से और अच्छे से इसको मिला लेना है। साथ में यहाँ पर लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे। हमने वैसे भी तो यहाँ पर हरी मिर्च का इस्तेमाल किया है और लाल मिर्च पाउडर का इस्तेमाल आप अपने अकॉर्डिंग तीखा कम या ज़्यादा कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं स्टफिंग हमारी बन चुकी है। अभी इसके अंदर गरम मसाला डाल देंगे और अच्छे से इसको मिला लेना है। तो आप देख सकते हैं अच्छे से इसका कलर भी थोड़ा चेंज हो चुका है और अभी इसको एक मिनट के लिए ढककर रख देना है। एक मिनट हो चुका है और ये अच्छे से पक भी चुकी है। गैस को बंद कर देंगे और इसको निकाल देते हैं एक प्याले के अंदर। तो चलिए फटाफट से इसको एक प्याले के अंदर निकाल देना है। और ये स्टफिंग आप जब भी बनाएंगे इसके अंदर बहुत अच्छी सी खुशबू आने वाली है, यूनिक सी, जो आपको बहुत ही पसंद आने वाली है और ज़्यादातर तो लोग इसकी खुशबू से ही इम्प्रेस हो जाने वाले हैं। तो आप देख सकते हैं अभी इसके अंदर हम हरा धनिया ऐड कर देंगे। तो कटा हुआ हरा धनिया इसके अंदर हम ऐड कर देते हैं। आप पहले भी डाल सकते हैं हरा धनिया, लेकिन मैं बाद में डाल रही हूँ क्योंकि मुझे इसकी खुशबू बरकरार चाहिए। तो इस तरीके से हमें इसको साइड में रख देना है और आटे को देख लेते हैं थोड़ा। तो आप देख सकते हैं आटे को रेस्ट के लिए रखे हुए दस मिनट हो चुके हैं और अभी इसको अच्छे से मसल लेंगे और थोड़ा सा इसके अंदर ऊपर ऑयल लगा देना है और इसको अच्छे से मसलते हुए चिकना कर लेना है। तो आप देख सकते हैं अच्छे से इसको मसलते हुए चिकना कर लेना है करीब करीब दो से तीन मिनट के लिए। और अब आप देख सकते हैं दोस्तों आटा अच्छे से चिकना हो चुका है और अभी इसको कट करेंगे। तो थोड़ा सा डो जो है पहले हम निकाल देते हैं क्योंकि हमें बाद में ये चाहिए होगा कॉयल बनाने के लिए। तो इसको रख देते हैं साइड में और अभी इसकी जो है समान मात्रा में एक समान आकार में हम इसकी लोइयाँ बना लेते हैं। तो चलिए इसको समान भागों में काट लेते हैं इस तरीके से जितनी हमें लोइयाँ बनानी है।
तो इस तरीके से हमें आटे को काट लेना है और हाथों से छोटी-छोटी लोइयाँ बना लेनी है। आपको जितना बड़ा samosa चाहिए उस हिसाब से आप इसकी लोइयाँ बना सकते हैं। तो आप देख सकते हैं इस तरीके से हमें सारी की सारी लोइयाँ बनाकर तैयार कर लेनी है। और अभी आप देख सकते हैं ये जो आटा हमने रहने दिया था, पहले तो लोइयों को यहाँ पर ढक के रखिए दोस्तों, इस बात का ध्यान रखें। आप चाहें तो गीले कपड़े से भी ढककर रख सकते हैं। और जो आटा हमने पहले रहने दिया था उसको इस तरीके से लंबाई के आकार में इसकी लंबी लंबी कॉइल बना लेनी है। ये देखिए इस तरीके से हमें चाहिए होता है दोस्तों, तो ज़्यादा मोटा नहीं और ज़्यादा पतला भी नहीं। तो इस तरीके से हमें इसके कॉइल बना लेने हैं। अब यहाँ पर देखिए दोस्तों, एक कटोरी में हमने पानी ले लिया है और यहाँ पर साथ में ही चकले पे थोड़ा सा तेल भी लगा देते हैं। तो इस तरीके से आप चाहें तो सूखा आटा भी डस्ट कर सकते हैं या फिर सूखा मैदा भी डस्ट कर सकते हैं। तो हमें इसको बेल लेना है, ज़्यादा एकदम से पतला नहीं बेलना है और एकदम से मोटा भी नहीं बेलना है। ये देखिए दोस्तों, इस तरीके से हमने इसको बेला है, तो एकदम से पतला नहीं रखना है और चारों तरफ से समान इसको बेलना है। अभी थोड़ी सी स्टफिंग भरेंगे इसके अंदर। तो आप देख सकते हैं इस तरीके से स्टफिंग को हमें भर लेना है और इस तरीके से किनारी पर उंगलियों की सहायता से पानी लगा देना है। ये देखिए इस तरीके से। और अब इसको एक पोटली का शेप देते हैं दोस्तों। तो इस तरीके से चारों तरफ से सल लेते हुए इस तरीके से आप देख सकते हैं फोल्ड करते हुए हमें इसको एक पोटली के शेप में इसको बना लेना है। ये देखिए, तो आप देख सकते हैं अब इसको अंदर से थोड़ा सा प्रेस करते हुए दबा दीजिए ताकि ये खुलेगा नहीं। और इस तरीके से हमें ऊपर से एकदम से पूरा प्रेस नहीं कर देना है, इस तरीके से हमें रखना है। अब ये जो कॉइल है उसके ऊपर थोड़ा पानी लगाना है और इस तरीके से इसको लगा लेना है और इस तरीके से दबाते हुए चिपका लेना है। तो आप देख सकते हैं पोटली हमारी बनकर तैयार हो चुकी है। चलिए अभी इसी तरीके से हमें ऊपर से थोड़ा सा मुंह इसका इस तरीके से खोल लेना है ताकि इसका जो है आकार अच्छा दिखे। तो इसी तरीके से सारी की सारी पोटली हमें बनाकर रेडी कर लेनी है। अब आप देख सकते हैं तेल हमने पहले से ही गर्म होने के लिए रख दिया था और हमें यहाँ पर मीडियम हॉट ऑयल चाहिए, एकदम से ज़्यादा गर्म नहीं चाहिए, नहीं तो ऊपर से तो इसका कलर चेंज हो जाएगा लेकिन अंदर से ये कच्चा लगेगा, इस बात का ध्यान रखें। और एक साथ सारे समोसे नहीं डाल देने हैं, एक एक करके डालने हैं, नहीं तो टेम्परेचर जो है तेल का वो लो हो जाएगा, तो एकदम से अंदर तेल भर जाएगा, इस बात का भी ध्यान रखें। तो आप देख सकते हैं इस तरीके से हमें समोसे एक एक करते हुए डाल देने हैं और अभी इसको चलाना नहीं है। थोड़ी देर बाद ये हल्के से नीचे से कलर इसका हल्का सा चेंज हो जाए, इसके बाद हमें इसको इस तरीके से चलाना है। आप देख सकते हैं ये देखिए हल्का सा इसका कलर चेंज होने लगा है, नीचे से कलर इसका थोड़ा सा ब्राउन हुआ है। तो इसी तरीके से हमें इसको अच्छे से तल लेना है और इसको गोल्डन ब्राउन होने तक तलना है और मीडियम फ्लेम पर ही इसको तलना है, नहीं तो इसका जो टेस्ट है वो अच्छा नहीं लगेगा दोस्तों और कच्चा लगेगा। तो इस तरीके से हमें ये देखिए ये अच्छे से क्रिस्पी भी हो चुके हैं और ये अच्छे से तल भी चुके हैं। अभी इनको निकाल देते हैं टिश्यू पेपर के ऊपर और आप देख सकते हैं टिश्यू पेपर इसका जो एक्स्ट्रा ऑयल होगा वो खींच लेगा। और अभी इसको एक प्लेट के अंदर निकालते हैं और आप इसको गर्मा गर्म ही खाएं दोस्तों, बहुत ही स्वादिष्ट और अच्छे लगते हैं दोस्तों। आप इसको हरे धनिए की चटनी के साथ, सॉस के साथ या फिर मिर्ची के साथ भी खा सकते हैं। तो आज की ये रेसिपी आपको कैसी लगी दोस्तों मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं और प्लीज़ मेरे चैनल पे नए हैं या फिर चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर करें। हम अगले वीडियो में फिर से मिलेंगे और आप मेरे चैनल पर विजिट करिए तो आपको बहुत अच्छी अच्छी रेसिपीज़ देखने को मिलेगी। Bye bye.